है गाइस विल्कम तो इंकाट वीडियो तूट्ोरियल्स हम इस वीडियो में हम लोग अपना फोर्ट प्रोजेक्ट करेंगे जिसका नाम है इंतरेक्टिंट ट्राफिक लाइट तो बैसिकली यह जो प्रोजेक्ट है यह पिछले प्रोजेक्ट काहीं एडवान्स वर्जय टो आएड करेंगे तो आएए देखते है सबसे पहले की इस project को करने के लिoug में किन components की जुरुत पडा चुरूत सबसे पहले तो हमें दो red LED चाहिए फिर एक यजलो LED चाहिए दो green LED चाहिए और इलेदी इसके लिए पांच करिंट लेमिटीं रेसिस्टर्स भी चाहिए एक 10 किलो ओम का रेसिस्टर चाहिए और एक पुश बटन चाहिए और इसके अलाब़ा जंपर वायर्स, ब्रेट बोर्ट, और डिनो यह तो बेसिक रिक्वार्मेंट है यह आए देखते हैं इस प्रोजेट के सर्कीट को त तो यह हमारा इस प्रोजेट के सर्कीट है इसमें आप देख सकते हैं कि इसको इस सर्कीट को समझने के लिए हम सर्कीट को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं सबसे पहले तो हमारा यह पार्ट है यह जो पार्ट है यह हमाने पिछले प्रोजेक में भी यूज किया था जो तीन लाइट्स हमने यूज किये थे वेहिकल्स के ट्रफिक के लिए जो एडिशनल पार्ट इस प्रोजेक्ट में नया पार्ट है वो है ये पुछ बटन और ये तो लाइट का पार्ट तो सबसे पहले इसको जल्दी से समझ लेते हैं ये सेम connection तो सेम ही है जो हमने पिछले में यूज किया था पिछले प्रोजेक्ट में लॉंगर जो हमारा लेग है वो resistor के थूरू digital pin को आकर कनेक्ट हो रहा है हर light का longer leg resistor के थूरू यहां पर digital pin को आकर connect हो जा रहा है अब इस पार्ट में क्या हो रहा है कि यह जो पूड़ पान है इसमे आप देख सकते हैं कि इसके चार लेक होते हैं तो इसमें जो दो उपर वाले लेक्ष है यह ऐसे ही इस गोड़ नहीं तो यह जो connection होगा पूड़ पूड़ बेच में करेंगा जो यूजे करेंगा हम जो दो दोले वो नीचे का यह दो लेगा ये अम योज करेंगा उसका जो की मुआ या पहले गोंक के 10 तुक्योंक रिसिस्टर है , यह इस बात को ध्यान रखे कि ये यह जो यह जो resistor है, यह 10 kg का resistor है और यह यहां से जो left leg है इसे through यहां पर ground को आखर connect हुआ है और same leg, same leg यहां पर यह जो vertical strip से यहां पर समय connected होता है तो यह same leg यहां से connect हो रहा है pin number 2 को, digital pin number 2 को और जो इसका right leg है उससे हम 5 volt आप्लाइ दे रहे हैं तो यह एक्चली circuit में यहां पर horizontal shape में आके connect हो रहा है और फिर यह जो horizontal strip है यहां से यहां से यह जो horizontal strip है यहां से 5 volt को connect हो रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप यहां यहां से डिरेक्ली एक जंपर वाइव ले और यहां से डिरेक्ली यहां लाके 5 वोल्ट कनेक्शन डाल देंग और उसके बाद यह जो LED है उसके बाद यह जो LED है यह तो नॉर्मली जैसे पर इन LED को कनेक्ट किया गया है क Walmart को धाले को कुले से स्थरों यहां के दिया यप नॉगी एक मट 8 करणेक्ट कर दि Gwen's को देशनिच से लिए इसके जिसे ग्राउंट कनेक्टेड हमें यह यह जो स्थ्रिपस है यह यहां पर यह इच्छे से समझ में आ गया होगार्गा तो आप आप circuit को connect कर ले हां तो आप देख सकते हैं कि मैंने अपने circuit बना लिया यहां पर connection लगभग सेमी है almost same है जो हमने डिसकस किया था बस एक difference है कि यह जो हमारा LED है यह जो LED है इसका जो shorter लेगा उसको resistor के थूरू हमने पहले ground को connect किया और जो longer लेगा उसको directly pin से connect कर दिया है तो basically आपको यहां screen पर देख लिए screen पर यह क्या हो रहा है कि longer लेको पहले resistor को यहां से यहां connect कर रहे हैं और फिर जो यह resistor का पाट है इससे एक wire चाहिए हमें यहां से jumper wire के थूरू यहां पर connect करेंगे लेकिन अगर इस resistor को हम directly यहां पर डालके और यहां से यहां connect कर देता है तो हमें यहां पर एक wire के जुरत है वो कम हो जाएगा इससे जो है हमारा circuit थोड़ा clean दिखता है तो basically clean दिखने के लिए circuit में wires कम जित्ते भी कम wires यूज होंगे उत्ता पावर भी कम यूज होता है और उतना circuit clean दिखता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारा shorter लेगा है उसके तुरूंग यह resistor को यहां पर ground से connect कर देंगे और जो longer लेगा है उसी में सिर्फ एक wire लाके directly उसको यहां पर digital pins में लाके connect कर देंगे यहां पर सो इसमें confused होने की कोई बात नहीं है दोनों circuit से यह अगर आपको जो मैं हमने पहले दिसक्स किया था वो करना चाहें तो वो कर सकते है या तो फिर आप यह कर सकते हैं यह भी कर सकते हैं यह दोनों से यह क्योंकि एक complete circuit बनने पर चाहे रिसिस्टर वो negative side लगे या positive सब्सक्राइब कोई polarity नहीं होता है तो यह basic difference है मैंने circuit बनाया है और जो हमने आपका जो मैनुवल में जो दिया हुआ है circuit वो डिसक्स किया है क्योंकि वो भी डिसक्स करना चलू रही है इसलिए मैंने उससे को पहले समझाया और उसके बाद यह मैंने आपको बताया है हाँ एक और चीजियां पर यह point out करने का है कि मुस्ट अभी breadboards में क्या होता है कि जो पहले 5 के यह जो पहले 5 के horizontal strips होता है यह आपस में connected होता है फिर यहां पर एक breakage होता है फिर पांच strips आपस में connected होता है तो in case अगर आपको circuit वर्क नहीं करेगा तो आप एक बार यह जरूर चेक कर लें कि आपने यह दो पांच के जो ends है इसको आपस में connect किया है कि नहीं किया है जिसस आप पूरे horizontal strip में connection होता है तो screen पर देखिएगा यह जैसे नीचे तो मिसी हो गया थोड़ा से तो ऊपर देखते हैं तो यह पहले के जो चार इस ट्रिप है यह पहले के जो पांच स्ट्रिप है यह इसमें पूरा breadboard नहीं है तो पहले पांच स्ट्रिप के बाद हमें यहां कर देते हैं तो यह पूरा horizontal strip आपस में connect हो जाएगा यह नीचे का पूरा horizontal strip आपस में connect हो जाएगा तो यह वायर जो आपको इत्तपत चोटा सा वायर दिख रहा है यह काम करेगा तो आप jumper wire के तुरू connect कर दें ताकि यह पूरा horizontal strip connected हो तो आप कहीं भी connection डाल सकते हैं ground से कही से भी connect कर सकते हैं तो अगर आप पहले पांच में काम चला रहे हैं तो आपके creativity पर है सबसे पहले आप code को run कर लेता है फिर उसके logic को समझेंगे तो यह आप यहां पर देख सकते हैं कि मैंने code जो अपना book में आपका code दी रहा था वो मैंने type कर लिया है हाँ एक change है यहाँ यह जो cross time है हमारा यह 5000 है अगर आपके manual में यह 10,000 है तो इसको change करके आप 5000 कर लिजिएगा और बस हाँ सिर्फ यही एक change है बाकी code सेम है जो आपके tutorial में दिया गया है उसको आप as it is पहले type कर ले फिर उसको verify करेंगे हम समझेंगे भी code को समझेंगे पहले देखनेंगे project काम कैसे कर ला है फिर उसके बाद जो logic है उसका वो समझेंगे तो हमने code को verify कर लिया है और इसमें किसी तरह का कोई error नहीं है तो अब USB को PC से connect कर लिजिए करने के बाद जो दो पॉइंट समय यद रखने है कि हमें बोर को select करना है Arduino Uno हो दो हुना चाहिए बोर सेलेक्टेड और हमें पोट सेलेक्ट करना है मेरे लिए एक और On 3 है आपके लिए कोई और भी पोट हो सकता है तो जो भी पोट है वो आप सलेक्ट कर लिए नहीं आपकोड अपलोट नहीं होगा तो आप देख सकता है या पी की सबसे पहले तो वेहिकल्स हमारा जो है वह नो क्रॉस हो रहा है सबसे पहले यह पॉइंट करिए और यह घ्रीन लाइट है और यह गृण रेलुट है और पुछ बटन का यूज देखता है तो पुस्ट्बटन जैसे ही हम प्रस करते हैं तो यह यलो हो जाएगा फिर यह रेड हो जाएगा और काड़िये रुख जाएगी और यह ग्रीन हो जाएगा जो हमार पर इस्टेरियन्स है वो आप क्रॉस कर सकते हैं यह कुछ दिल तक क्रॉस करेंगे क्रॉस करने के बाद उनको एक एक एडिनिकेशन दिया जा रहा है यह ब्लिंक के थूरू कि होजाए और जनदा ird Also X में ब्लिंक करेंगा अब यह एक डींट करता है और यह होगा जाता है ओक दा अब वहिकल से लवड है, जल्दी से दवा दिये तो ये काम नहीं किया क्योंकि पात से कंद नहीं हो था आप 5 सेकंड हो चुका है हमेले क्याथ से तो आप फिर से हम तभाएंगे हो When he coats yellow, supposed to which then he will be red होगा, और यह green होजाएगे यह कुछ दिरो तब भी रहाएगा, almost 5 शेकंड के लिए. और फिर यह 10 되지 blink करते हैं ИО 2 3 4 5 6 7 8 9 10 अब यह हो गया red yellow हुआ और फिर से वही कर जाना तो यह starting part है यह जो है हमारा initial state है और फिर हम बटन क्रिस करते हैं फिर यह yellow होता है यह points note करना यह yellow फिर यह red हुआ फिर फिर यह green हो जाएगा कुछ दिर तक green रहेगा फिर प्रोसेस को समझेगा यह प्रोसेस को याद करने माज़ी फिर यह red हुआ यह yellow हुआ फिर यह green हो गया अब वापस से initial state में हो गया तो जब हम code को समझ रहा है आप मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जब हम code को समझ रहा होंगे तो जो lights है हमारे आप सबसे पहले तो इस initial state म में रखेगा और जो lights है उसको आप ध्यान से देखेगा एक बड़ प्रोजेक्ट को रन करते रही है ताकि code को जब हम समझेंगे तो आपको कब कौन सा light on हो रहा है ओफ हो रहा है यह समझ में आएगा तो आए अब code को समझते हैं तो यह राग को हमारा code जो हमने यूज किया अपने प्रोजेक्ट के लिए with no changes तो सबसे पहले तो कुछ initializations है तो यह car red, car yellow, car green, car red, car yellow, car green यह 3 LEDs है हमारे यह 3 LEDs है इसका जो connections है इसका जो digital pin number से connect हुआ है यह 12, 11, 10 है तो वो हमने variable initialize करके car red, car yellow, car green कर दिया अब उसके बाद paid red और paid green है paid red यह हुआ और paid green यह वाला light हुआ यह हमारा nine or eight से connected है तो हमने एक variable initialize किया paid red और एक variable डेक्लियर किया paid green और उसमें nine or eight initialize कर दिया तो यह भी तक हो गया बटन हमारा connected है pin number two से तो हमने declare कर दिया और बटन pin number two से connect होगा यहां पर फिर एक cross time यह जो five second मैंने बीच में बताया था आपको समझाते वक्त वीडियो अगर आपने ध्यान ने दिया तो वापस आपके चेक करिए मैंने गाता की пять second के लिए जो हमारा vehicle है वह कम से कम का green light है वो भी पांच सेकंद लिए जलता है तो यह कम से कम पांच सेकंद का क्रोस टाइम मिलना चाहिए दोनों को वेहिकल्स को भी अपर डिस्टूरियन्स को भी तो हमने एक इनिशालाइज कर दिया कि क्रॉस टाइम पहले से यह 5000 इनिशिलाइज कर दिया जो कि आगे चल्कि यह 5000 मिली सेंड बन जाएगा जो कि 5 सेंड होगा और एक चेंज टाइम जो कि हम चेंज जो एक मालब वेहिकल के ट्रफिक लाइट से अपरेश्टरियन में ट्रफिक लाइट चेंज होने में जो के बीच का जो टाइम है वो रिकॉर्ड करने के लिए हम एक लॉंग वेरीवल क्यों डेक्लियर कर लेता है चेंज टाइम यह से हमने इंट नहीं रखा क्यूं लॉंग है क्यूंकि इसमें इसका जो बेल्ई था है जो इंट का रइंज होता है एक ज़्यादा आता है आई हो कि आपने see videos देखे होँगे देखा ता आप description में जो लिंक दिया 25 ऐ ऊसको Press overflow कर के देखा तो integer variable का एक range होता है, अगर unsigned है तो वो 0 से लेके 65,537 तक होता है, तो उस range से यह आगे का value रहता है, यह उस range से बड़ा होता है इसका value, इसलिए हम long use करते हैं, उसका range होता है, आप चिक कर लिए उसका range किता होता है, तो उसके बाद हम setup function में आते हैं, setup function में हम वही फिर से कर करते हैं, सारे leds का सबसे पहले pin mode output कर देंगे, हमें output चाहिए leds पे तो output कर देंगे, pin mode button का pin mode function उसका pin mode है, वह पर input करते हैं, क्यों? क्योंकि हम button को press कर रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं, तो हम input दे रहे हैं, जो कि यहाँ pin number 2 पे, यह रिकॉर्ड करेगा, जैसे हम यह pin number 2 पे, वहाँ पर button प्रेस करेंगे, यहाँ पर एक input state आएगा, कि input record करेगा, तो इसलिए हम वहाँ पर pin number 2 पे, input state में, बटन, sorry, बटन का जो mode है, वो input mode कर देते हैं, अब आते हैं, यह next statement पर, तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, कि digital light function का use करके, car green, मिंस यह light, यह आप देख सकते है initially यह हमारा fixed state, initial state है, तो car green को high कर दी, और ped rate को high कर दी, मतलब, pedestrians भी रुके हुए हैं, और vehicles जा रहे हैं, तो यह हमारे initial state था, I hope आप visualize कर पा रहे हैं, तो इसलिए मैंने आपको कहा था कि आप project को जो है, रं कराते हुए बगल में रखिए, उससे आपको अच्छे से समझ में आएगा function, अब हम loop function में आता है, loop function में हमारा कौन सा code होता है, जो बार-बार run करते रहे हैं, regularly run करते रहे हैं, तो सबसे पहले क्या होता है, कि हम इस initial state में हैं, अब vehicles जा रहे हैं, अब हमें vehicles को रोक के, pedestrians को यह जाना है, जाना allow करना है, तो आब हम क्या करेंगे, कि उसके ल में किये, तो यह digital read हुआ, digital read किया button, sorry, digital read function मतलब जो हम बताया थे, मैंने आपको बताया था, कि यहाँ पर जब button प्रेस करते हैं, तो यहाँ से input है, वो pin number 2 के जा रहा है, तो button को हमने 2 पहले से रखा है, तो यह digital read कर रहा है, जो input आ रहा है, वो read कर रहा है, और जो return कर रहा है, कि वो input है, वो return कर रहा है, तो return कर रहा है, हाई, जैसे हम button दबाएंगे, वो return कर रहेगा है, ऐसे आप इसा वो low return करते रहेगा, तो वो state में आप हाई हो गया, तो यहाँ पर एक statement यूज कर रहा है, कि if state is equal to is equal to high, means अगर state high है, end, end का use आप जानते होंगे, अगर आपने see videos देखाऊगा, कि end लगा देने से, end के जो left side जो statement होता है, और right side जो statement होता है, दोनों को true होना होता है, तो state is equal to high भी होना है, और millis minus changed है, मतलब current time, जो millis function है, हमारा, वो return करता है, कि जब से हमने Arduino को power दिया, तब से अभी तक, जब तक millis function encounter किया गया है, कितना time elapse हो गया ह है, millis seconds में, यह हमारा millis function जो है, return करता है, तो यह point करने वाली बात है, कि इसको यह important part है, कि millis function जो है हमारा, यह return करता है, कि अभी तब से अब तक, कितना time elapse हो चुका है, कब से, जब से हमने Arduino को power दिया था, minus change time, change time को initially minus 0 रखा है, तो initial state में तो यह 0 था, तो millis minus change time is greater than 5,000, मैंने कहा था कि vehicles को allowed होना चाहिए, फाइब में से कम से कम, उससे पहले अगर हम button दबा देंगे, तो यह काम नहीं करेगा, देखते हैं कैसे, यह, मैंने button दबाया, यह work करेगा भी, थोड़ा wait करना होगा, आप चाहिए तो forward कर सकते हैं, और, जैसे ही यहा फिर से red or green हो गया, अब अगर within 5 seconds हम दबा दिये तो कोई effect नहीं है, वो कम से कम 5 seconds चाहिए, आपको एक light से, मतलब vehicles के light से, pedestrians के light change होने में, कम से कम 5 seconds चाहिए, तो वो उस चीज का logic जो है, हम यहाँ से, यह, यह जो हमारा statement है, यह, यह statement है, यह नीचे का जो statement है, इस से हम यह logic अचीव कर रहे है, तो अगर दोनो statement true हो जाता है, मिंस दोनो जो condition है, वो true हो गया, तो फिर हम change light एक user depend function है, जिसको हम call करते है, आप देखते हैं कि change light function क्या है, तो change light basically वही है, कि यह हम मैंने बटन दबाया, तो उसके बाद जो calms हो रहे है, वो हमारा change light के through होता है, तो आ अब यह 5 second तक green जाएगा, फिर blink करेगा, फिर यह red हो जाएगा, यह 10 times blink करेगा भी, फिर yellow फिर यह green हो गया, तो वापस से initialistic, वही काम अभी change light के through होगा, तो digital light हम कर रहे है, सबसे पहले क्या होगा था, car green को low कर दिये, car green को low कर दिये, car yellow को high कर दिये, और 2 second का delay दिये, तो सबसे पहले जो yellow light यहां फे, yellow light यह वाला on होता है, और यह off हो जाता है, यह yellow light on हो गया, यह off हो गया, अफिर 2 second का delay दिये, उसके बाद digital light function का यूज करके हम car yellow को low कर दिते हैं, और car red को high कर दिते है, मिंस जो हमारे यह red हो जाएगा, और यह yellow लो हो जाएगा, अब यह गाड पेड रेड लो और पेड ग्रीन हाई, मिंस जो हमारा पेड रेड था, यहां पर पहले से रेड था, उसको green वो turn off हो गया, और पेड ग्रीन हमारा हाई हो गया, मिंस पेड ग्रीन हाई रहा, और वो delay दिया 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 दिया, cross time तक, मतलग 5 second लिए allowed है, pedestrian को cross करने का, तो 5 second तक allow किये हम delay देके, और उसके बाद 10 times जो blink करता है, उसके लिए हम एक for loop का यूज़ कर लेते हैं, for loop में हम क्या करता है, कि simultaneously इसको on off, on off, high low, high low, change करते रहते हैं state को, digital light function यूज़ करके, और delay बीच में देते है, 250 milliseconds का, जो कि बहुत कम लगता है, तो उसके बाद क्या होता ह कि blink करने के बाद हम indication दे चुके हैं, अब pedestrians को हम बोल चुके हैं, कि भाईया आप रुख जाईए, और आपको आप रुखना पड़ेगा, क्योंकि आप गारियां जाएंगे, तो रुखने के लिए क्या होगा, कि paid rate high हो जाएगा, और फिर delay हम देंगे 500 milliseconds का, थोड़ा stable होने क लिए लोगों को, और फिर car yellow हाई करते हैं, कि उसको बोलते हैं, कार वालो को कि भाईया आप अपना घड़ी on कर लीची, आपको जाना है, फिर car red को low कर देंगे, और यह जो delay है, यहाँ पर एक second का एक delay देंगे, और फिर car green को हाई करके, car yellow को low कर देंगे, तो यहाँ पर य यह green हुआ, पांच second के बाद blink करेगा, यह ten times blink करेगा, अब इसके बाद वाला part वहाँ पर है, कि यह off होके, यह red high होगा, फिर yellow दिये, फिर green दे दिये, यह initial test में आ गया, तो यह वाला, यह part of coger, हमारे यह, इसके तरू हम यह execute करते हैं, और उसके बाद last, यह बहुत important है, क change time is equal to minus, means, यहाँ पर आने के बाद, जो current time था, वो फिर से हम change time में डाल देते हैं, ताकि आगले बाद जब push button को हम press करेंगे, तो वो condition, जो हमने discuss किया था, यहाँ पर, यहाँ पर जो हमने discuss किया था condition, यह condition, चेक हो सके, कि minus change time, तो वहाँ पर change time हमने current time दे दिया, current time दिया, अब फिर वापस से जो control है, वो यहाँ पर आता है, अब यहाँ से आके वापस से state check करेंगे, तो जैसी हम button दभाएंगे, तो यहाँ पर condition चेक करके वापस से, जो सारा कहानी है, वो वापस से, वो फिर से होगा, सारा कहानी फिर से दोड़ाया जाएगा, तो यह था हमारा fourth project आयोग कि आपको यह पसंद आया होका फोर्स प्रजेक्ट और थोड़ा लेंडी हो गया समझाने में लेकिन अगर आपको समझ में आ गया तो बहुत यह एक लॉजिक बहुत अच्छा यूज किया गया इसमें आपका कोई और भी लॉजिक हो सकता है वो भी आप अपलाई कर सक होगे तब तक के लिए थैंक यू टेक केर अ